अयोध्या का राम मंदिर किसने बनवाया था? अयोध्या में भगवान राम की जन्मभूमि पर भव्य राम मंदिर का निर्माण तेजी से हो रहा है। मंदिर में 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। अयोध्या की धरती पर करीब 450 साल बाद फिर से राम मंदिर उसी जगह खड़ा होगा, जहाँ मुगल बादशाह बाबर की सेना ने सदियों पुराने मंदिर को गिराकर मस्जिद बनाई थी। क्या आप जानते हैं कि अयोध्या की धरती पर उस राम मंदिर का निर्माण किसने कराया था, जिसे गिराकर बाबरी मस्जिद खड़ी की गई थी? चलिए हम आपको बताते हैं।
पहले हम आपको अयोध्या के बारे में बताते हैं, जिसे वैवस्वत मनु ने बसाया था और फिर यहाँ राजा इक्ष्वाकु ने राज किया था, जिनके वंश में भगवान श्री राम का जन्म हुआ था। वाल्मीकि रामायण के मुताबिक लंका विजय के बाद श्री राम ने लंबे समय तक अयोध्या पर राज किया। फिर उनके जल समाधि लेने से अयोध्या उजाड़ हो गई। भगवान राम के पुत्र कुश ने अयोध्या का पुनर्निर्माण कराया और यहाँ राज्य किया। इसके बाद सूर्यवंश की चौदालीस पीढ़ियों ने अयोध्या पर राज्य किया। महाभारत युद्ध में कौरवों की तरफ से उतरे राजा बृहदबल को अभिमन्यु के हाथों वीर गति मिली और सूर्यवंश का शासन अयोध्या पर खत्म हो गया। कहते हैं कि इसके बाद अयोध्या की जगह घना जंगल बन गया। ईस से करीब सौ साल पूर्व उज्जैन के महाराजा विक्रमादित्य शिकार खेलते हुए सरयू नदी के किनारे पहुँचे। विक्रमादित्य को इस जगह पर बहुत सारे चमत्कार दिखे, जिसके बाद उन्होंने खोजबीन की तो उन्हें अयोध्या के भगवान श्री राम की जन्मभूमि होने की जानकारी मिली। विक्रमादित्य ने संतों के निर्देश पर इस पवित्र अवध भूमि में कुएँ, सरोवर और महल बनवाए। साथ ही काले रंग के कसौटी पत्थर वाला चौबालीसी स्तंभ पर खड़ा विशाल और भव्य राम मंदिर बनवाया। विक्रमादित्य के बाद के राजाओं ने भी इस मंदिर की लगातार देखरेख की। गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय ने भी अयोध्या को राजधानी बनाया और मंदिर का जीर्णोद्धार कराया। शुंग वंश के पहले शासक पुष्यमित्र द्वारा भी मंदिर का जीर्णोद्धार कराने का शिलालेख अयोध्या में खुदाई के दौरान मिला है। इसमें उनके दो अश्वमेध यज्ञ करने का वर्णन है। अयोध्या के बौद्ध धर्म का केंद्र बनने पर सावियों सदी में आए चीनी यात्री हेनत सांग ने भी अपने यात्रा वृतांत में यहाँ भव्य राम मंदिर का जिक्र किया है, जहाँ रोजाना हजारों लोग दर्शन करते थे।
भारत पर मुस्लिम आक्रमणकारियों के हमलों का शिकार अयोध्या भी बनी, लेकिन राम मंदिर मौजूद रहा। सिकंदर लोदी के दिल्ली पर शासन के लेखों में इस मंदिर का जिक्र है। बाबर ने 1526 में पानीपत के तीसरे युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराकर दिल्ली की गद्दी कब्जाई। मुगल सल्तनत की शुरुआत के बाद अयोध्या पर हमला किया गया। 1527-28 में बाबर के सेनापति मीर बकी ने राम मंदिर को ध्वस्त कराकर उसके अवशेषों से बाबरी मस्जिद बनवाई, जो उन्नीस सौ बानवे में कारसेवकों द्वारा तोड़े जाने तक टिकी रही।
ऐसे ही और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।